दोस्तों यहां से हम लोग जो क्वेश्चन पढ़ रहे हैं वो SSC CGL मेंस के क्वेश्चन पढ़ रहे हैं। प्यारे दोस्तों इन क्वेश्चन को समझना, सारे के सारे नंबर सिस्टम के ये क्वेश्चन होंगे SSC CGL मेंस के, ठीक है, जो कि 2019 में पेपर हुआ था उसके क्वेश्चन है। समझो, कहता है एक 9 अंकों की संख्या इतना 72 से विभाज्य है तो इसका मान क्या। देखो 72 यानी 8 और 9 की डिविजिबिलिटी, देखो 8 की डिविजिबिलिटी आपके लिए मैटर करती है। यहां समझो अगर यहां 72 फिर 64 यानी y की वैल्यू हमारे लिए फिक्स हो गई, y 4 हो गया। अब 9 की डिविजिबिलिटी ये 9 6 3 9 8 7 6 3 9, ठीक है, उसके बाद 8 7 15 3 18, अब ये 8 4 12 बचा, यानी x के साथ अगर 12 बचा डिवाइड बाय 9 करना है, it means x is equal to 6, यानी x बराबर 6 होगा, y बराबर 4। तो कहते हैं छह रंग 36 यहां रख दो और y बराबर अगर 4 है तो सात चौक अट्ठाईस होगा। प्यारे दोस्तों 8 6 14 यानी 64 आ गया, बाहर आया 8, यानी इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आएगा मेंस के क्वेश्चन का वो 8 आएगा। Right answer of this question guys 8 हो जाएगा। इसमें कोई टेंशन नहीं, इतनी सारी डिविजिबिलिटी समाज को पढ़ाया है मैंने, तो ये सिंपल है। देखो 72 यानी 8 और 9 की डिविजिबिलिटी लास्ट 3 डिजिट में यूनिट प्लेस डिसाइड हो जाता है, वो फिक्स है 4। 9 से तो जो जो 9 बनता जाए, 9 के मल्टीपल बनता जाए उसको हटाते जाओ। अब 12 नहीं बनना था वरना मैं x प्लस 3 लिख देता, पर नहीं लिखा, बारह छह अठारह, मुद्दा खत्म। क्वेश्चन नंबर 246, ये भी मेंस का ही है, समझो। कहता है इतने को जब सबसे बड़ी संख्या x से विभाजित किया जाए तो प्रत्येक स्थिति में समान शेषफल हो। जब भी समान शेषफल हो, ऐसे क्वेश्चन सीपीओ में पूछे जाते हैं, हर जगह पूछे जाते हैं, उसमें आपको डरना नहीं, पहले इससे ये घटा लो, इससे ये घटा लो, इससे ये, और उसका एचसीएफ लिया था हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी 8536 से हमने जो घटाया 8110 घटाया, फिर 8536 से 7897 घटाया और 8110 से 7897 घटाया। दोस्तों बहुत संयम से सीखिएगा। देखा जाए 6 और यहां 6 आया, अब यहां देखो 6 में से 0 गया 6 आया, 3 में से 1 गया 2 आया, 3 में से 1 गया 2 आया, 5, 3 में से 1 गया 2 आया, 5 में से 1 गया 4 आया, यानी ये 426 आया। यहां घटा लू, 16 में से 7 गया 9 आया, 16 में से 7 गया 9 और बारह में से सोलह में सात गया नौ, बारह में से नौ गया तीन आया, बारह में से ये तीन आया, अभी ये बचा चौरासी अठहत्तर, सिक्स सिक्स थ्री नाइन आएगा, ठीक है, सिक्स थ्री नाइन। अब यहां घटा लो, ये सात आए, ये तीन आएगा, दस में से सात गया, अब ये जीरो, दस में से नौ गया एक आया, अब अस्सी में से दो सौ तेरह आएगा। प्यारे दोस्तों इसका एचसीएफ चाहिए, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। अब आप एक चीज देखो, इस वैल्यू का जस्ट दो गुना और इस वैल्यू का जस्ट तीन गुना ये है। दो सौ तेरह का दो गुना चार सौ छब्बीस होता है, दो सौ तेरह का तीन गुना छह सौ उनतालीस होता है। हमसे एचसीएफ निकाल लिया जो कि दो सौ तेरह आया। इसके डिजिट का सम चाहिए, इसके डिजिट का सम छह, एक्स के अंकों का मान छह होगा। एक बढ़िया क्वेश्चन है, मेंस का है, और ऐसे क्वेश्चन सभी में आप आज की डेट में आते हैं, ठीक है दोस्तों। कहता मान लीजिए कि एबीसी ऐसे भिन्न है कि एबीसी यदि सी को ए से विभाजित किया जाए तो पांच बटा दो आता है। देख रहे हैं, कहता है सी को जब ए से डिवाइड किया जाए तो पांच बटा दो आता है, जो बी से सेवन बाई फोर अधिक है, यानी बी प्लस सेवन बाई फोर। बोलो हाँ, ठीक है। पहले इसकी फॉर्मेलिटी कर लेते हैं। यहां से हम बी को निकाल सकते हैं। आप ऐसे समझो, ये बीस हुआ, ये चौदह हुआ, बीस चौदह, नीचे चार दूना आठ समझ लो, बीस, या ऐसा कर लो दस में से सात गया, दस में से सात गया तीन, यानी बी बराबर तीन बटा चार। बी की जो वैल्यू आएगी तीन बटा चार। अगर मैं तीन बटा चार लिखूं, तीन और सात दस बटा चार यानी पांच बटा दो, तो बी हमारे लिए तीन बटा चार हो गया इसकी कैलकुलेशन से। प्यारे दोस्तों आपको हम बता दें, इस पांच को आप फाइव पी समझ लो, पी फॉर प्रकाश, टू को टू पी समझ लो, और कहता है इन तीनों का योग ये है, तो आप देखो पांच दो सात तो योग हो गया ए और सी का, यानी सेवन पी ये हो गया, बी की वैल्यू थ्री बाई फोर है, और ये बारह ग्यारह तेईस बटा बारह हो गया। यहां पर भी आप करना चाहो तो कर लो, तीन त्रिका नौ, तेईस में से नौ घटाओगे, तेईस में से नौ घटाओगे चौदह बटा बारह आएगा, यानी p बराबर एक बटा छह आएगा। हमसे कहता है c माइनस ए की वैल्यू बताओ। C माइनस ए यानी पांच पी और टू पी का अंतर, थ्री पी की वैल्यू चाहिए, तीन ऐसे p की वैल्यू एक बटा छह है, यानी एक बटा दो। आप विश्वास नहीं मानोगे, ssc में दो हज़ार बाईस में भी इसी पैटर्न के क्वेश्चन आए, दो हज़ार बाईस में भी इसी पैटर्न के क्या है क्वेश्चंस आए।
ठीक है, शायद वो जनवरी में पेपर हुआ होगा, बाईस में शायद दो बार मेंस का पेपर हुआ, एक जनवरी के आसपास हुआ है और एक उसके बाद हुआ है, ठीक है, समझ गए। तो उसमें आया, पहले वाले में आया, ठीक है, एक बटा दो, क्लियर है। बेहतर सीखिए सी माइनस ए, इसी पैटर्न पे अभी और आ रहे हैं, उसको सीखिए। ठीक है, क्वेश्चन रिपीट करता है, सबसे बड़ी बात, हो सकता है ये क्वेश्चन बिल्कुल एज इट इज रिपीट किया है, मतलब शायद इसमें डिजिट भी नहीं बदली है। तीन भिन्न एक्स वाई जेड इस प्रकार है कि एक्स वाई जेड जब इनमें से सबसे छोटे को सबसे बड़े से विभाजित किया जाए, अब यहां पर थोड़ा सा सबसे छोटे को सबसे बड़े से विभाजित किया जाए तो यहां पर शायद कुछ मिसप्रिंट लग रहा है, एक्स वाई जेड कौन बड़ा है ये नहीं मालूम। आप मुझे हल्का समय दीजिए, किताब चीज होती है, इधर रखिए, ठीक है, हाँ ये किताब से जब पढ़ा रहे हैं तो आपके सामने हम किताब से देख सकते हैं, समझ रहे ना, गलत बताने से अच्छा धैर्य रख के बताया जाए। हाँ वो टाइपिंग की मिस्टेक भी हो सकती है, बिल्कुल टाइपिंग की मिस्टेक है, टाइपिंग की मिस्टेक है, ये यहां पर ये सिंबल लगाना भूल गया, बस यही मिस्टेक है। यहां पर भी हम ऐसे कैसे कर दें, ठीक है, समझ गए दोस्तों। तो कहता है तीन भिन्न एक्स वाई जेड इस प्रकार है कि एक्स बड़ा है वाई से, वाई बड़ा है जेड से, जब इनमें से सबसे छोटे को सबसे बड़े से भाग दिया जाए, सबसे छोटा जेड है और बड़ा एक्स से भाग दिया जाए तो परिणाम नौ बटा सोलह होता है, जो कि वाई से, जो कि वाई से इतना अधिक है। इस वैल्यू का जो अर्थ होता है वो एक बटा सोलह होता है, एक बटा सोलह अधिक है। तो यहां से हम y की वैल्यू बड़े इजी वे से निकाल सकते हैं। नौ में से एक गया आठ बटा सोलह, यानी y बराबर हमारा एक बटा दो आ गया, y की वैल्यू एक बटा दो आ गई। यदि x plus y plus z बराबर दिस वन, यानी x plus y plus z चौबीस और तेईस, तो ये हो गया थर्टी सेवन, थर्टी सेवन अपॉन चौबीस हो गया, थर्टी सेवन अपॉन चौबीस हो गया, ठीक है। अब हमसे चाहता है कि x प्लस जेड का मान चाहिए, x प्लस जेड का मान चाहिए। दोस्तों ध्यान देना, x प्लस जेड का मान कैसे निकाला जाए, निकालेंगे जब y मालूम ही चल गया हमको एक बटा दो है तो x प्लस जेड क्यों निकाल पाएंगे, घटा दो मेरे भाई, सैंतीस बटा चौबीस में एक बटा दो, यानी बारह सैंतीस में घटाओगे तो पच्चीस बटा चौबीस आएगा, यानी right answer of this question पच्चीस बटा चौबीस। मुझे लग रहा है कि ये क्वेश्चन मैं फिर से पढ़ा रहा हूं, तो मैं किताब से आपको बता देता हूं कि ये किस सन में कौन से एग्जाम में पहले भी आया है, जिससे आप जाकर चेक कर सकते हैं और हो सकता है आपको क्या मिले, खुशी।
हाँ मैं बिल्कुल सही बोल रहा था क्योंकि मेरा माइंड आजकल बहुत चल रहा है। ये सेम क्वेश्चन आप जाकर देखना, उनतीस जीरो एक दो हजार बाईस टीयर टू में आया हुआ है। सेम क्वेश्चन शायद, हाँ सेम ही है, हल्की सी वैल्यू चेंज है बच्चा। यहां पर वन इस टू तेरह बटा चौबीस है तो इसमें दो सही तीन बटा बारह, बाकी यही क्वेश्चन है, जाकर देखना ssc CGL 2020 का पेपर जो 22 में हुआ था उसका क्वेश्चन है। समझ गए, समझ रहे हैं ना मेरे भाई? बढ़िया बताता हूं एक एक फैक्ट के साथ, ठीक है। यहां तो बदलाव करेगा करेगा, आप सेम ही छाप देगा का है? कहता है हमसे 11 अंकों की संख्या इतना 72 से विभाजित है, यानी 72 से विभाजित है। Under root five x plus eight Y का मान क्या होगा? दोस्तों बहुत अच्छे से समझना, बहुत अच्छे से। देखो 72 यानी 8 और 9 की डिविजिबिलिटी चाहता है, 8 के लिए लास्ट 3 डिजिट होता है, यहां चौसठ, चौसठ तो 32 यानी y की वैल्यू 2 डिसाइडेड हो गई भाई, चौसठ बत्तीस यानी y की वैल्यू 2 डिसाइडेड हो गई हमारे लिए। अब ध्यान देना दोस्तों, अब ध्यान देना, 9 की डिविजिबिलिटी, 9 की डिविजिबिलिटी आप बेहतर जानते हो कि 9 बनाओ कैसे, 5 4 9 6 3 9 7 2 9, फिर उसके बाद ये भी 7 2 9। अब ये x, ये बचा x और 8 6 14, 14 बटा 9, तो ये x हमारा 4 हो जाएगा। x 4 हुआ, y 2 हुआ, यहां रख दो, पांच चौका बीस, आठ दूनी सोलह, यानी रूट के अंदर 36, तो बाहर क्या आया 6, यानी right answer of this question 6 आएगा। मैं हट गया हूं, इसको बढ़िया से देख लीजिए प्यारे दोस्तों और चीजों को बेहतर सीखिए हमारे साथ। कितना आएगा, 6 आएगा, देख लीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये प्यारे दोस्तों सेम पैटर्न का क्वेश्चन अभी लेटेस्ट में भी पूछा जा चुका है, लेटेस्ट में भी, उसमें भी शायद आंसर सेम ही है, ठीक है। 2022 जनवरी में ऐसे ही पूछा गया, ठीक है। Unit place digit value same pattern है जिसे कह रहा हूं। देखो यहां 4 से डिविजिबिलिटी देखते हैं, थ्योरी देखना, अड़सठ एक बचा चार एक कम चार, यहां छत्तीस एक बचा तीन एक कम तीन, यहां चौबीस दो बचा सात सत्ते उनचास, बस यहां से हमारा माइनस दो आया। माइनस दो हमारा कभी भी यूनिट प्लेस नहीं होता, यानी 10 में से 2 लेस करेंगे, 8 इज द राइट आंसर. इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा वह 8 आएगा। 250 का जो राइट आंसर होगा वह 8 होगा।
मान लीजिए कि एबीसी ऐसे भिन्न है, एबीसी यदि सी को ए से विभाजित किया जाए तो परिणाम इतना आता है। अब यहां देखो, यहां बड़ा आड़ा छोटा जो भी होगा, नहीं मिसप्रिंट है, कोई दिक्कत नहीं, कोई नहीं। यदि सी को ए से विभाजित किया जाए इसका मतलब सी बड़ा होगा, ऐसे, ठीक है। सी को जब ए से विभाजित करें तो नौ बटा दो, और ना भी लिखे तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, ऑलरेडी हमें उसकी कंडीशन की जरूरत नहीं है। नाइन बाई टू, तो बी से इतना अधिक है, यानी B twenty three by six, A plus B plus C इतना है तो ये चाहिए, यानी हमें एबीसी निकालना पड़ेगा। निकालेंगे मेरे भाई, छोटी सी बात को समझो, यहां छह है, क्या यहां तीन बना सकते हैं? तो आपको बिल्कुल, ये ये सत्ताईस में तीन गया, सत्ताईस में तेईस गया, चार आया, चार बटा छह यानी चार बटा छह यानी बी की वैल्यू दो बटा तीन आएगी। चार बटा छह यानी बी की वैल्यू दो बटा तीन आएगी। यहां क्लियर। अब देखा ये जाए कि सी बाई ए की वैल्यू थी नौ बटा दो, तो क्या इसे हम नाइन पी और इसे हम टू पी बोल सकते हैं? तो कहोगे बिल्कुल बोल सकते हो, उठा के रखो। तो सी और ए की वैल्यू नौ दो ग्यारह पी हो गई और बी की वैल्यू दो बटा तीन आ गई, जो कि उन्नीस बटा बारह ऐसे। यहां चाहो तो कर लो मेरे भाई, चार दूना आठ इसमें घटाओगे तो ग्यारह पी बराबर ग्यारह बटा बारह आ जाएगा, यानी पी की वैल्यू एक बटा बारह आ जाएगी। अब पी हमारा डिसाइडेड हो गया मेरे भाई, पी डिसाइडेड हो गया, यानी हमें सी और ए की वैल्यू मालूम चल गई। किसकी वैल्यू मालूम चल गई? सी और ए की। देखो सी की वैल्यू थी नाइन पी, तो नौ ऐसे रखा, पी यानी एक बटा बारह यानी तीन बटा चार, और ए की वैल्यू थी टू पी यानी एक बटा बारह गुणे दो यानी एक बटा छह। प्यारे दोस्तों अब हमारा मेन उद्देश्य आंसर निकालना। टू ए यानी दो गुणे ए, ए कितना आया एक बटा छह, फिर बी, बी की वैल्यू हमारे सामने दो बटा तीन है, और फिर माइनस का सी, माइनस सी, सी की वैल्यू तीन बटा चार, एलसीएम ले लो, बारह ही एलसीएम ले लो, तो ये चार हो गया, ये चार दूना आठ हो गया, तीन त्रिका नौ हो गया, यानी तीन बटा बारह, एक बटा चार इज द राइट आंसर. थोड़ा बहुत तो पेन चलाएंगे जब सेम पैटर्न का क्वेश्चन चल रहा है पेपर में, तो ये पेन चलाइए, हिट एंड ट्रायल, दुनिया भर के शॉर्टकट में ना जाइए। दो सौ इक्यावन का आंसर एक बटा चार आएगा, एक बटा चार आएगा।
कहता है यदि 10 अंकों की एक संख्या इतना 72 से विभाजित है, देखो 72 से डिविजिबल है, तो 72 से डिविजिबिलिटी हर एक बच्चा जानता है। 8 और 9 की डिविजिबिलिटी हम देखते हैं, किसकी देखते हैं? 8 और 9। 8 के लिए लास्ट 3 डिजिट देखोगे, यहां यहां 48, 48 तो x बराबर 6 हो गया, क्यों? क्योंकि 16 ये जाएगा, x तो फिक्स हो गया 6। 9 की डिविजिबिलिटी आप अच्छे से जानते हो कि 9 बनाना पड़ता है, जैसे 5 4 9 बन गया, 3 6 9 बन गया, 9 स्वयं बन गया, 7 2 9 बन गया। अब y के साथ 4 1 5 है, 4 1 5 डिवाइड बाय, तो y बराबर 4 हो गया, उठा के रख दो। X बराबर 6, 6 पंचे 30, y बराबर 4, 4 चुकू 16, यानी इसका आंसर 14 आएगा। आसान था। क्या है दोस्तों, ये पैटर्न का क्वेश्चन देखा जाए तो आपको आना ही चाहिए। वैसे हम तो बहुत कुछ बताएंगे, पर आपको मालूम होना चाहिए कि x की पावर n, a की power n always divisible by x plus a। याद रहे n हमारा एज ए होता है ऑड नंबर, यानी विषम संख्या। n हमारा एज ए होता है विषम संख्या, यानी ऑड नंबर। क्या होता है? ऑड नंबर। तो ये हमारा फिक्स है, ठीक है। अब जैसे ये चीज है कि ये भी ऑड है, ये भी ऑड है, इन दोनों का योग कर लो, सात दूनी चौदह चार और नौ दो ग्यारह एक बारह, दो सौ चौबीस। अब क्या 224 32 का मल्टीपल है? तो कहीं ना कहीं अगर मैं इसमें किसका गुणा करें, सात दूना सात का गुणा करें, सात दूना चौदह, सात तीन इक्कीस, यानी 224। जब कोई संख्या 224 से जा रही है तो बाय डिफॉल्ट 32 से भी जाएगी, यानी इस केस में हमेशा रिमाइंडर हमारा जीरो आता है, यानी इसका आंसर शून्य होगा। क्या होगा? जीरो होगा, इसका आंसर शून्य होगा। और अगर आप ऐसे नहीं करना चाहते, अपने कॉन्सेप्ट में करना चाहते हैं, क्वेश्चन दिया था 127 की पावर 97, 97 की पावर 97 डिवाइड बाय 32। आप अपने उससे करना चाहते हो तो देखो 32 से ये भाग दोगे तो 32 में कहीं ना कहीं 128 चार बार में, यानी minus one remainder whole power 97, और बत्तीस त्रिया छियानवे यानी plus one remainder whole power 97 out of 32। तो ये माइनस ये प्लस कट के ऊपर जीरो हो गया, जीरो बटा बत्तीस, यानी ये रिमाइंडर हो जाएगा, ठीक है। बाकी हमेशा याद रखना कि x की पावर n प्लस a की power n always divisible by x plus a। याद रहे n हमारा ऑड नंबर होना चाहिए, ऐसे केस में ऑलवेज रिमाइंडर जीरो आएगा, जीरो आएगा, जीरो आएगा। उम्मीद है ये सारे के सारे मेंस के क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे हमारे द्वारा। मैं प्रकाश अवस्थी कानपुर वाले, अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और प्रकाश अवस्थी ऐप की रेटिंग को फाइव स्टार दीजिए। धन्यवाद।